नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आपके परिवार innovationstudy चैनल में। आशा करता हूं आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। चलिए बहुत बढ़िया सभी दोस्तों को गुड इवनिंग, सभी दोस्तों को राम राम, सभी दोस्तों को सत श्री अकाल। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी डेली क्लास रहती है शाम आठ बजे, जिसमें हम राजस्थान पुलिस के लिए सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन कवर कर रहे हैं। उसमें हमारी 83 क्लासें कंप्लीट हो चुकी है। आज हमारी 84 नंबर क्लास रहेगी। अगर वो पीछे वाली क्लास आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के पीछे वाली क्लास देख लीजिएगा, या फिर आप Playlist में जाकर के कंटिन्यू सभी क्लासों को देख सकते हैं। रही बात पीडीएफ की, तो पीडीएफ में टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। वहाँ से जाकर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और प्रत्येक क्लास की पीडीएफ आपको वहीं पे मिलेगी। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज का सेशन। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, लेंस सूत्र बताना है फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में। तो लेंस का फॉर्मूला आता है वन अपॉन में we minus में वन अपॉन में you equal होता है वन अपॉन में एफ के। तो यहाँ पे u है वो बिंब की दूरी को प्रदर्शित करेगा और v है वो प्रतिबिंब की दूरी को डिनोट करेगा और f है वो फोकस दूरी को डिनोट करेगा। ठीक है, अगला सेकंड क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, जल के अंदर मौजूद व्यक्ति को किसी कारण या फिर किस कारण जल की सतह से ऊपर की वस्तु अपनी वास्तविक स्थिति से अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर प्रतीत होती है, तो वो हो जाएगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण ऐसा होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी थ्री नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, निर्वात के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक फोर बाई थ्री है, वह कांच का अपवर्तनांक है वो थ्री बाई टू है, तो कांच के सापेक्ष पानी का अपवर्तनांक क्या होगा, तो हो जाएगा nine by, eight by nine, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, यानी एट अपॉन में नाइन हो जाएगा पानी का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष। फोर नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, एंडोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करेगा, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। एंडोस्कोप है वो आंतरिक पेट का परिरक्षण करने के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है, और ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे कार्य करता है। फाइव नंबर क्वेश्चन है फोटोन। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिएगा, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बने हैं, जिसे हम क्या बोलेंगे, तो फोटोन बोलेंगे, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, श्वेत प्रकाश में प्राप्त रंगों का सही अनुक्रम किससे प्रदर्शित किया जाता है, तो विबग्योर से प्रदर्शित करते हैं, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, वी से बन जाएगा वॉयलेट जिसे हम बैंगनी कहते हैं, आई से बनेगा इंडिगो जिसे हम जामुनी बोलते हैं, और बी से बन जाएगा ब्लू जो कि नीला होता है, और जी से बनेगा ग्रीन हरा, और वाई से बन जाएगा येलो पीला, ओ से बनेगा ऑरेंज जो कि नारंगी, और आर है, जो आर है वो रेड बन जाएगा जो कि लाल है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, सेवन नंबर क्वेश्चन है, विबग्योर में वी कौन सा रंग प्रदर्शित करता है? तो वॉयलेट यानी बैंगनी, डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी एट नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो किरीट भाग है वो दिखाई देगा, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। और किरीट को हम कोरोना भी बोलते हैं, ठीक है ना, कोरोना भाग, कोरोना भाग भी इसको बोला जाता है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो भी नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस रंग का विचलन कोण सबसे न्यूनतम होता है? तो लाल रंग का विचलन कोण है वो सबसे कम होता है और बैंगनी रंग का विचलन है वो सबसे अधिक होता है, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। अगला क्वेश्चन देखो भी टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, सुमेलित करना है आपको, एक तरफ वर्ण यानी रंग दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसका तरंग दैर्ध्य दिया गया है। तो बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य है वो कितना होता है? तो तीन सौ छियानवे दशमलव नाइन होता है, एकदम सही है। नीले रंग का तरंग दैर्ध्य है वो चार सौ छियासी दशमलव वन होता है, एकदम सही है। पीले का पाँच सौ नवासी दशमलव थ्री होता है और लाल का छः सौ छप्पन दशमलव तीन होता है, एकदम सही है। ऑल ऑफ these सही सुमेलित है, ठीक है। अगला इलेवन नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, सूर्य लगभग फोर इंटू टेन जूल प्रति सेकंड की दर से ऊर्जा दे रहा है। सूर्य से इतनी ऊर्जा निकालने के लिए उसका द्रव्यमान किस दर से कम हो रहा है? तो आपका राइट आंसर होगा फोर इंटू टेन की power nine, four into ten की पावर नाइन के जी पर सेकेंड, ठीक है, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, ट्रेकोमा बीमारी का संबंध किससे है? तो आंख से हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, निकट दृष्टि दोष को कहते हैं। तो निकट दृष्टि दोष को हम आ, निकटता या फिर निकट दृष्टिता बोल देंगे, निकट दृष्टिता यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। निकट दृष्टि दोष में हमें दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है, ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं भी। दूर दृष्टि दोष में निकट की वस्तु दिखाई नहीं देगी और निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तु दिखाई नहीं देगी। चौदह नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, यातायात के साधनों के अंदर हेडलाइट में कौन सा दर्पण काम में लिया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा अवतल दर्पण, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। जबकि याद रखिएगा पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण यूज करते हैं, तो उत्तल दर्पण पीछे का दृश्य देखने के लिए और हेडलाइटों में अवतल दर्पण, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखो अभी, सूर्य से प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है यदि प्रकाश है वो कांच से वायु में जाए, कांच से वायु में जाए, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, यहाँ पे आपको सुमेलित करना है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष को हम क्या बोलते हैं? तो मायोपिया बोलते हैं, एकदम सही है। दूर दृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया बोला जाता है, एकदम सही है। और जरा दृष्टि दोष को प्रिंस बायोपिया बोलते हैं, एकदम सही है। और अंध बिंदुकता को एस्टे एस्टे गमिज्य बोलते हैं, ठीक है, एस्टेगमिज्य अंध बिंदुकता को बोलते हैं, एकदम सही है। ऑल ऑफ these सही सुमेलित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, प्रिज्म के मध्य का रंग कौन सा होता है? तो प्रिज्म के मध्य का रंग है वो पीला होगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले भी सूर्य के प्रकाश के मध्य रंग कैसा होता है, मध्य का रंग कैसा होगा, तो हरा होगा। सूर्य के प्रकाश के मध्य का रंग हरा, लेकिन प्रिज्म के मध्य का रंग है वो पीला होगा, याद रखना। अगला अठारह नंबर क्वेश्चन देखो भी, प्रकृति के अंदर सबसे कठोर पदार्थ होता है हीरा, जो कि कार्बन का ही एक अपरूप होता है। हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन कार्बन के तीन अपरूप होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, 19 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, जल के अंदर पड़ी हुई मछली किस कारण अपने वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर उठी हुई दिखाई देती है? तो इसका कारण होता है प्रकाश का अपवर्तन, यानी एक ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, पर, सामान्य प्रकाश के द्विफोकसी लेंसों में होता है, तो वो हो जाएगा उत्तल लेंस भी होगा और अवतल लेंस भी होगा, यानी ए और बी दोनों, सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, उत्तल लेंस है ना, उत्तल लेंस सामान्य जो प्रकार के द्विफोकसी लेंस है उनमें उत्तल और अवतल दोनों प्रकार के होते हैं। ऊपरी भाग अवतल लेंस का होता है और यह दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देखने में सहायता करता है, और निचला भाग है ना उसका वो होता है उत्तल लेंस, ये क्या है, पास की वस्तुओं को देखने में सहायता करता है। अगला क्वेश्चन देखो अभी 21 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? तो सात रंगों से मिलकर बना होता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है ना तो बैंगनी वर्ण सबसे अधिक विचलित होता है और लाल वर्ण है यानी लाल रंग है वो सबसे कम विचलित होगा। अगर आपसे पूछ ले भी हम अगर सूर्य की किरण को प्रिज्म से गुजारा जाए तो सबसे ज्यादा विचलित होने वाला रंग कौन सा है? तो बैंगनी रंग सबसे ज्यादा विचलित होगा, लाल रंग है वो सबसे कम विचलित होगा। Twenty number twenty two number question देखो भी आपके सामने है, निकट दृष्टि दोष के उत्पन्न होने का कारण क्या है? तो हो जाएगा अभिनेत्र लेंस की वक्रता का अधिक होना और नेत्र गोलक का लंबा होना, यानी दोनों कारण हो जाएंगे ए और बी दोनों। सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसके लिए निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है और अवतल लेंस को हम अपसारी लेंस बोलते हैं, ठीक है ना, याद याद रखना, अपसारी, अपसारी लेंस है वो अवतल लेंस को बोलते हैं और अभिसारी लेंस है वो उत्तल लेंस को बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखो भी, तेईस नंबर क्वेश्चन है, किसी पात्र में द्रव के किसी मात्रा की आभासी गहराई 15 सेंटीमीटर है, यदि इसकी वास्तविक गहराई 20 सेंटीमीटर हो तो अपवर्तनांक क्या होगा? तो अपवर्तनांक को हम n से डिनोट करते हैं, n equal होता है वास्तविक गहराई अपॉन में आभासी गहराई। वास्तविक गहराई कितनी है? 20 है और आभासी कितनी है? 15 है। तो क्या हो जाएगा भैया? फोर बाई थ्री हो जाएगा। इसको डिवाइड करोगे तो वन दशमलव थ्री थ्री आ जाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी 24 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, प्रिज्म से गुजरने पर, पर सूर्य के प्रकाश की किरणें विभिन्न रंगों में विभक्त हो जाती है, इसका कारण क्या है? तो विभिन्न रंगों की किरणों का विचलन है वो भिन्न होता है, इसीलिए क्या है वो अलग-अलग विभक्त हो जाती है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 25 नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, दीर्घ दृष्टि दोष से उत्पन्न होने का कारण क्या है? तो दीर्घ दृष्टि दोष से उत्पन्न होने का कारण होता है अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी का अत्यधिक हो जाना और नेत्र गोलक का छोटा हो जाना, दोनों। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, उत्तल लेंस युक्त जो चश्मे होते हैं वो दृष्टि पटल पर वस्तु का प्रतिबिंब फोकसित करने के लिए आवश्यक अतिरिक्त क्षमता का प्रदान करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 26 नंबर क्वेश्चन है, कुछ परिवहन वाहनों में अतिरिक्त पीली बत्तियां होती है, इसका कारण क्या है? तो पीली बत्तियां है वो कोहरे को भेदती है, जिससे सड़क है वो साफ दिखाई देती है, अतः कोहरे वाली रातों में पीली बत्तियों का उपयोग किया जाता है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 27 नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, यदि किसी लेंस की क्षमता, अ, प्लस टू डायोप्टर है, ठीक है, तो उसकी फोकस दूरी कितनी होगी? मैंने आपको फॉर्मूला बताया था पहले वाली क्लासों में, P बराबर क्या होता है एक अपॉन में F, ये लेंस की क्षमता का फॉर्मूला होता है। ठीक है, लेंस की क्षमता का फॉर्मूला होता है P बराबर वन अपॉन में F। तो यहाँ पे आपको F ज्ञात करना है, फोकस दूरी ज्ञात करना है, P का मान आपको दिया गया है, तो ये हो जाएगा F बराबर फिर क्या होगा, F बराबर हो जाएगा वन अपॉन में टू, तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव फाइव मीटर। इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो 50 सेंटीमीटर आ जाएगा अभी, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला 28 नंबर क्वेश्चन देखो आपके सामने है, साथ साथ में क्लास को लाइक करते रहिएगा, जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्त जुड़े, पढ़ने और पढ़ाने का मजा आए और हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। 28 नंबर क्वेश्चन है, एक व्यक्ति 10 मीटर से अधिक दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं देख पाता है तो उसके नेत्रों में कौन सा दोष होगा? तो यानी 10 मीटर से अधिक दूरी की वस्तु नहीं देख पाता है तो निकट दृष्टि दोष होगा। निकट दृष्टि दोष का मतलब हो गया कि उसको दूर की वस्तु है वो साफ दिखाई नहीं देती है। ठीक है, ये अपोजिट होते हैं एक दूसरे के, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
उनतीस नंबर क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी जीरो दशमलव दो मीटर है, ठीक है, तो उसकी क्षमता आपको बतानी है। इसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, प्लस फाइव डायप्टर हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे फोकस दूरी आपको दे रखी है भाई, ठीक है, फोकस दूरी है वो आपको दे रखी है, तो P बराबर वन अपॉन में F वाला फॉर्मूला लगा दो, तो एक अपॉन में जीरो दशमलव दो मीटर है, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर एक शून्य लग जाएगा, दो एकम दो और दो पाँच दस, तो प्लस पाँच डायोप्टर आ जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। अगला तीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, क्वेश्चन है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, तो पच्चीस सेंटीमीटर होती है, ठीक है, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, स्पेक्ट्रम में सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है, तो स्पेक्ट्रम में सबसे ऊपर रंग है वो लाल रंग होता है, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले कि सबसे नीचे वाला रंग कौन सा होता है, तो बैंगनी है वो स्पेक्ट्रम में सबसे नीचे का रंग, और स्पेक्ट्रम में सबसे ऊपर का रंग है वो लाल होता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, यदि लेंस की क्षमता है वो माइनस टू डायोप्टर है तो उसकी फोकस दूरी कितनी होगी, उसी फॉर्मूले से करना है आपको, P बराबर क्या हो जाएगा वन अपॉन में F, F की वैल्यू आपको लेके आनी है, ठीक है, P का वैल्यू आपको दिया गया है, तो F बराबर क्या हो जाएगा भाई वन अपॉन में P हो जाएगा, तो यहाँ पे वन अपॉन में माइनस के टू है, अब इससे डिवाइड करोगे आप, इसको डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा माइनस के जीरो दशमलव फाइव, माइनस के जीरो दशमलव फाइव मीटर आ जाएगा, ठीक है, और मीटर में ही आपको दिया गया है, तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगी। अगला तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, जीव विज्ञान की प्रयोगशाला में सूक्ष्म कोशिका, सूक्ष्म कोशिकाओं और जीवों के आवर्धित प्रतिबिंब देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो आपका राइट आंसर होगा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करते हैं, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, यदि व्यक्ति को 800 सेमी दूर का नहीं दिखाई दे रहा है, 800 सेमी दूर का दिखाई नहीं दे रहा है, जबकि इससे अधिक दूर की वस्तु अब स्पष्ट दिखाई देती है, इसको कौन सा रोग हो गया अभी, तो 800 मीटर यानी निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती तो उसे दूरदृष्टि दोष है भी, अपोजिट कर दो इसका, दूरदृष्टि में निकट की नहीं दिखाई देती और निकट में दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में अभिदृश्य एवं नेत्रिका की आवर्धन क्षमताएं क्रमशः एम वन और एम टू दी गई है, और सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता आपको बतानी है, तो सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता है वो यानी उसकी जो फोकस दूरी होती है वो सबसे अधिक होती है, तो इसे M one into M two कर दो भाई, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, धूप के चश्मे की पावर कितनी होती है, तो भैया जीरो डायोप्टर होती है, कुछ होती ही नहीं है, धूप के लिए शौकीन के लिए लगाते हैं, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, दूर की वस्तुओं के निरीक्षण के लिए किस प्रकाशित यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो वो आपका राइट आंसर होगा, दूरदर्शी का प्रयोग करते हैं, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष हो गया? दूर की वस्तुओं को नहीं देख सकता तो उसको निकट दृष्टि दोष हो गया अभी, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। और इसके निवारण के लिए हमें अपसारी लेंस, अपसारी लेंस या फिर अवतल लेंस की जरूरत पड़ेगी। अगला क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, आंख की रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो वास्तविक और उल्टा होता है, ठीक है, वास्तविक और उल्टा होता है, परंतु मस्तिष्क इसे है वो सीधा करके देखता है भी, ठीक है ना। अगला चालीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी, फोटोग्राफी में फिल्म पर किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग करते हैं भैया, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। 41 नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा उत्तल लेंस। दूर के लिए उत्तल, दूर नाम छोटा है तो उत्तल नाम छोटा हो गया, और निकट नाम बड़ा है तो अवतल भी नाम बड़ा आएगा, ठीक है ना, ऐसे याद रख लो। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखो भाई, दृश्य प्रकाश के किस रंग में सबसे अधिक ऊर्जा होती है? तो वो हो जाएगा बैंगनी रंग में सबसे अधिक ऊर्जा होगी भाई, ये ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। लेकिन लाल रंग में है ना वो सबसे कम ऊर्जा होती है, ठीक है। तियालीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, ऐसी तरंगे जिनका ध्रुवण नहीं हो सकता क्या कहलाती है? तो वो हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंगें कहलाती है, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणों को किस तरंग की सहायता से एक बिंदु पर केंद्रित किया जा सकता है? तो वो अवतल दर्पण की सहायता से हम उसे एक बिंदु पर केंद्रित कर सकते हैं, क्योंकि उत्तल दर्पण तो किरणों को फैलाता है, ये एक जगह इकट्ठी करता नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी 45 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्तियों को सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए? तो उन्हें चश्मा पहने रहना चाहिए भी, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखो आपके सामने है, एक दो दशमलव जीरो सेंटीमीटर लंबी वस्तु को एक, यानी ये क्वेश्चन है एक जीरो दशमलव सॉरी एक दो दशमलव जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर लंबी वस्तु को एक दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से पंद्रह सेंटीमीटर को दूर पर पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर स्थापित किया जाता है, तो प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर होगा? तो प्रतिबिंब है वो कितनी दूरी पर होगा, तो आप दर्पण फॉर्मूले से कर सकते हैं अभी, यानी वन अपॉन में वी बराबर क्या हो जाएगा, वन अपॉन में एफ माइनस वन अपॉन में यू हो जाएगा। यहाँ पे u का मान 15 सेंटीमीटर है और f की वैल्यू आपको दी गई है 10 सेंटीमीटर, तो आप आसानी से निकाल सकते हैं, 30 सेंटीमीटर आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को आ, निकट की वस्तुएं हैं वो दिखाई नहीं देती है, ठीक है, निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती है, डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, सामान्य आंख की दृष्टि की विस्तार सीमा कितनी होती है? तो 25 सेंटीमीटर से शुरू होती है और अनंत तक चलती है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे लेकर चलता हूँ, उनचास नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है। क्वेश्चन है, दूरदृष्टि दोष होने पर प्रतिबिंब कहाँ बनेगा अभी? दूरदृष्टि दोष होने पर प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनेगा भैया, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, प्रकाशिक यंत्र किसी वस्तु को स्पष्ट रूप से दिखाने हेतु किस प्रकार सहायता करते हैं? तो वो दर्शन कोण का मान बढ़ाकर, दर्शन कोण का मान बढ़ाकर हमें उस को स्पष्ट रूप से दिखाने का प्रयास करते हैं, सहायता करते हैं। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आज की क्लास में हमने 50 क्वेश्चन कवर किए हैं, सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्त जुड़े, पढ़ने और पढ़ाने का मज़ा आए और हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। तो आज की क्लास में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।